हम लोग यहाँ पहुंचकर अक्षरधाम आश्रम में रूम बुक किए हैं। ये ऑनलाइन बुकिंग होती नहीं है, आपको यहाँ पर आकर महाराज से बात करके रूम देखना पड़ेगा। रूम काफ़ी बड़ी काफ़ी बड़ी है, पाँच सौ रुपया कर कर एक एक रूम का लेते हैं। इसमें कोई नॉनवेज खाना अलाउ नहीं है, किचन नहीं है, आपको खाना बनाने मिलेगा नहीं, ये आपको खुद बाहर से खाकर आने पड़ेंगे। और इसमें आपको नॉनवेज खाना आप लेकर भी नहीं आ पाते हैं। आप अगर खाना लेकर आते हैं बाहर से तो भेज खाना ही लाना पड़ेगा। और आप इसमें आधार कार्ड लाकर बुकिंग कर सकते हैं। ज़्यादा लोगों को परमिशन मिलता नहीं है। रूम के साइजेस काफ़ी अच्छे हैं, काफ़ी बड़े हैं। और सबसे प्लस पॉइंट क्या है, रूम जो है डबल हाइट के हैं, मतलब सोलह सत्रह फुट का हाइट है। इसके बालकोनी जो है चारों तरफ ओपन है, इसीलिए काफ़ी पसंद आया था मुझे। और ये आश्रम है, इसीलिए इसके बीचों बीच में एक मंदिर है और काफ़ी सुंदर मंदिर बने हैं। रोज़ सुबह में पाँच बजे, शाम को भी साढ़े पाँच छः बजे के आसपास में पूजा होता है, जो आपको काफ़ी आनंद लगेगा यहाँ पर रहने के बाद में। और ये जो आश्रम है बिल्कुल ही बाज़ार के डायगोनली अपोजिट है, तो अगर आपको कुछ सामान खरीदना हो तो ये काफ़ी सुविधा होता है। समुद्र भी यहाँ से ज़्यादा दूर नहीं है, एक सौ मीटर के अंदर में है, आप आराम से जाकर आ सकते हैं। तो ये काफ़ी अच्छा जगह है रहने के लिए, काफ़ी क्लीन है, रहने में आपको अच्छा लगेगा, कोई झमेला नहीं।
यहाँ पे है मंदिर और नीचे मंदिर है।
हम लोग यहाँ से फिर भारत भारत सेवा आश्रम में खाना खाने के लिए गए। यहाँ का नियम क्या है, सुबह आपको सात से साढ़े सात के अंदर में कूपन काटना पड़ेगा। अगर आप कूपन काट लिए, साठ रुपया में एक कूपन मिलता है, तभी आपको खाना खाने मिलेगा, वरना नहीं मिलेगा। अगर आप लेट करते हैं तो ये खाना नहीं मिलेगा। आप सात साढ़े सात बजे कूपन काट कर बारह से साढ़े बारह बजे तक वहाँ पहुँच जाइए। यहाँ जो खाना प्योर वेज आपको मिलेगा, काफ़ी अच्छा लगता है। अपने पुराने भारतीय रीति रिवाज के अनुसार से नीचे बैठकर, ज़मीन में बैठकर आराम से खाना खिलाया जाता है। जिन लोगों को पैरों में प्रॉब्लम है, समस्या है, उनके लिए बाहर में चेयर लगे, वो बैठकर भी खाना खा सकते हैं।